हलो जी, I hope आप सब बहुत खुश होंगे और बहुत हल्दी होंगे और अपनी लाइफ में कुछ बहुत बढ़ा करने का ट्राइ कर रहे होंगे मेरा नाम है आयूश और मैं आप सब का बहुत दिल से स्वागत करता हूँ इस YouTube चैनल पर आज जिस टॉपिक में बात करने वाले हैं वो टॉपिक है क्या हम बजीज को और कॉकेटियल्स को एक साथ एक ही पिंजरे में रख सकते हैं तो यार देखो, रख तो हम सकते हैं बट हमें रखना नहीं चाहिए इस चुछ को मैं एक्स्प्लीन करता हूँ धीरे-धीरे दुनिया में सबसे ज़्यादा पाले जाने वाले जो पक्षी हैं उनमें सबसे उपर आता है बजीज एंड देन आता है कॉकेटियल्स इवन जब मैंने भी बड रखा था, पैरट रखा था अपने लाइफ में तो वो जो फर्स पैरट था वो बजीजी थे मैं चार बजीज लेके आया था चोटे से पिंजरे में दिल्ली में रहता हूँ तो मैं वहा गया था लाल किला महा से लेके आया था और आप लोगों ने तो नाबर थर्ट इडिस लव बड इन तीनों में से एक ही रहे होंगे, मेजरिटी अफ दी वीवर्स के फर्स बड तो बजीज के केस में हम लोग बजीज उठा के लिए आते हैं, बजीज छोटे से होते हैं साइज में, बट सीन क्या है, वो छोटे से होते तो हैं, बट वो बहुत साधा energetic birds होते हैं, बजीज, और cockatiels के केस में क्या है, cockatiels in general बहुत काम, बहुत शांस और भाव के पक्षी होते हैं, मतलब अगर हम compare करें तो जो cockatiels हैं, cockatiels एक दम guy type के होते हैं, वो एक दम शांत रहना पसंद करते हैं, बहुत subtle birds होते हैं, और वहीं अगर बजीज की बात करें, बजीज कभी इधर उड़के जाएगा, कभी उधर उड़के जाएगा, तो अगर हम चाहें, बजीज को और cockatiels को एक पिंजरे में रखना, हम रख सकते हैं, बजीज, लडाई अगर नहीं भी होंगी, तो बजीज क्या है, इधर उधर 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 fly करना करते हैं, कभी इधर उड़के जाएगे, कभी उधर उड़के जाएगे, कि केज में और हमने कोई नया टॉय डाला है, वो देखना पसंद करते हैं, अब सीन कहा है, इससे को कॉकटिल्स को प्राबलम होती है, बजीज को इतनी खास प्राबलम नहीं होती है, को क्या प्राबलम क्या आती है, कि इतने जादा एनरजी के डिफरेंस को मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है, एक इतने हाई एनरजी के साथ केज में दर उदर उड़ेगा, और एक शांती से बैठा रहेगा पिंजरे में, तो उसमें ये प्राबलम आती है, कि कोकेटिल्स स्ट् प्राबलम केजिज़ रखे हैं, एक में और ने हम उन्हें खोल रहे हैं, तो जब उन्हें कोल रहे हैं, तो तब हम उन्हें साथ में च cuatro सकते हैं, क्यूंकि अगर बजीज से परिशान होंगे तो इटाबलम के हम ने लग दिए बट अगर एक ही पिंजरे में हमने रख दिया तो बजीज कभी उनको प्लागिंग मतब बजीज कॉकटियल को अगर प्लक करेगा तो कॉकटियल इदर दर बहुत तेज होते नहीं है दर भाग नहीं पाएंगे तो हमें काइदे से दो पिंजरा रखना चाहिए एक में बजीज को रखना चाहरें तो एक केज में रख सकते हैं दो बजीज को रखना चाहरें हमें एक केज में रख सकते हैं बट एक बजीज और एक बजी हमारे पास और एक कॉकटियल है उन दोनों को साथ में रखना एक पिंजरे में मुश्किल है थोड़ा और किस कंडिशन में हम रख स सीन डिफरेंट हो जाएगा बट अगर आम इक शॉप से लेक्षाप से लिखा हैं तूसरा भी शॉप से लिखा हैं और बजीस को बजीस स्टार्टिंग से बजीस के साथ रहा है को कटियर से साथ रहा है फिर जब वो एक केज में तो बहुत जादा प्राप्लम आती है तो इस अलग रखी होने और इस इस इट फर द वीडियो थैंकियो सो मच अगर आपने वीडियो पूरी देखियो और ऐसे जुड़े रही है और प्लीस कमेंट करिये नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ के आपर हो नीचे आइड ट्राइट वीडियो अस तून अस पासिबल थैंकियो स वीडियो सो मच